तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए सेकेंड ईयर के बीए थर्ड सेमेस्टर के Geography यानी कि भूगोल के न्यू सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में परीक्षाएं आने वाले दिनों में लगी हैं Geography यानी कि भूगोल की, उन सभी स्टूडेंट को ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि आपकी परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो सब यहीं से आएंगे, ठीक है। जैसे कि आप सभी को भाई टॉपिक्स और सिलेबस के बारे में जानकारी रहेगी तो आपको जब भी प्रश्न दिखेगा या फिर जिस भी प्रश्न का उत्तर तैयार करेंगे तो उसमें आपको समस्याएं नहीं आएंगी, ठीक है। आपको पहले से पता होगा कि हाँ ये सिलेबस तो मैं पढ़ चुका हूँ, इस सिलेबस से सही प्रश्न आया आया है, ठीक है। तो ये आपको जानकारी मिल जाएगी, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, बीए सेकेंड ईयर सेमेस्टर आपका थर्ड है और सब्जेक्ट आपका Geography है और सेमेस्टर थर्ड है ही। और जो प्रश्न पत्र question paper का नाम ये भी पढ़ लीजिए, ठीक है, environment disaster management and climate change, ये है question paper यानी प्रश्न पत्र का नाम। तो इसी से संबंधित सारे प्रश्न आएंगे। और पूरा का पूरा जो सिलेबस है, पूरा का पूरा जो मोस्ट important topics हैं, ये आठ यूनिट, आठ चैप्टर और आठ टॉपिक्स में डिवाइड हैं। आप चाहे जो भी सब्जेक्ट ले लीजिए, हर सब्जेक्ट, चाहे भूगोल, चाहे जो आपका राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, हिंदी, इंग्लिश, सब जितने भी सब्जेक्ट आठ यूनिट आठ चैप्टर में डिवाइड है। आप उसी को यूनिट बोलिए या फिर चैप्टर बोलिए या फिर टॉपिक्स बोलिए, सब एक ही है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है आठ यूनिट में डिवाइड है, पूरा का पूरा इंग्लिश में है, ठीक है। और इस चीज़ को मैंने पूरा पूरा हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है ताकि आपको हम अच्छे से समझा सकें और आप अच्छे से समझ सकें, इसलिए मैंने इस पूरे सिलेबस को हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है, जिसकी ओर हम आपको ले चलते हैं, ठीक है। तो जो छात्र इंग्लिश में समझना चाह रहे हैं तो उनके लिए भी सिलेबस है, वो इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। और फर्स्ट यूनिट में कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कौन कौन से मोस्ट important topics हैं, ये बताएंगे। उसके बाद सेकेंड, फोर्थ, इसी तरह आठवें यूनिट से संबंधित प्रश्न और मोस्ट important topics कौन कौन बन सकते हैं परीक्षा के लिए, वो हम आपको बताएंगे। और इन्हीं आठ यूनिट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कहीं से कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। यही आठ यूनिट समझ लीजिए, बस आपका पेपर कंप्लीट। तो पहला है कि पर्यावरण, पर्यावरण के बारे में बताना है, ठीक है। तो पर्यावरण वह सब कुछ है, ध्यान से सुन लीजिएगा, पर्यावरण का मतलब या फिर अर्थ, ठीक है। तो पर्यावरण वह सब कुछ है जो हमारे चारों ओर है या फिर चारों ओर फैला है, जिसमें जीवित और निर्जीव, जीवित और निर्जीव दोनों चीज़ें शामिल हैं, जैसे मिट्टी, पानी, पेड़ पौधे, जानवर इत्यादि, ठीक है। तो पर्यावरण वही शब्द है जो हमारे सब कुछ जो हमारे चारों ओर फैला हो, जिसमें निर्जीव और ठीक है सजीव दोनों ठीक है चीज़ें शामिल हैं। और एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया, पेड़ पौधे, जानवर, मिट्टी, पानी, ये सब, ठीक है। तो उसके बाद इस तरह आप लोग इसका अर्थ लिखेंगे। उसके बाद पारिस्थितिकी और की अवधारणा यानी कि पारिस्थितिकी की और अवधारणाएँ और घटक, ठीक है, ये क्या है, इनके बारे में आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। पारिस्थितिकी अवधारणा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से यहाँ से प्रश्न बनेंगे। देखिए भाई भूगोल तो हो गया, तो भूगोल में बहुत चीज़ें आएंगी, लेकिन आपके बीए थर्ड सेमेस्टर में कौन से टॉपिक्स हैं, कौन सा मतलब कि सिलेबस में क्या है, वही आपके प्रश्न में मतलब कि आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आपको ये जानकारी जरूर होनी चाहिए कि हाँ भाई हमारा जो थर्ड सेमेस्टर है इसमें सिलेबस में है क्या, ठीक है, और सिलेबस से ही संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्योंकि बी ए, बी ए के आप भाई फर्स्ट सेमेस्टर में भी Geography पढ़ते हैं, यानी भूगोल पढ़ते हैं, तो Geography फर्स्ट सेमेस्टर में दूसरी चीज़ों के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और सेकेंड सेमेस्टर में भी Geography, उसमें दूसरे संबंधित दूसरी चीज़ से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरह हर सेमेस्टर में Geography सब्जेक्ट है और हर में हर अलग-अलग चीज़ें पूछी जाती हैं और अलग-अलग सिलेबस है, ठीक है। तो ये आपको जानकारी होनी चाहिए कि हाँ भैया पर्या मतलब कि जो आपका भूगोल है, ठीक है, इसमें कौन से सिलेबस से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये आपको जानकारी होगी। तो वो मैं आपको बता ही रहा हूँ कि यहाँ से प्रश्न आएंगे थर्ड सेमेस्टर में, तो नोट कर लीजिए इसको, ओके। उसके बाद भारतीय पारंपरिक ज्ञान, पर्यावरण एवं आपदा प्रबंधन, तो इसमें पारिस्थितिकी तंत्र और ये आपदा प्रबंधन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है। उसके बाद सेकेंड यूनिट में जैव विविधता, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, यहाँ से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैव विविधता जो कि पिछले वर्षों में कई बार जैव विविधता से जुड़े क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, चाहे लघु में आए चाहे दीर्घ में आए, आएगा जरूर प्रश्न, ठीक है। उसके बाद एवं उसका संरक्षण, टिकाऊ विकास, ये इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन जैव विविधता हमारा उद्देश्य यही हम आपको वही सारे बताने का प्रयास करें टॉपिक्स जहाँ से प्रश्न पिछले वर्षों में बने हैं, ठीक है। उसके बाद थर्ड यूनिट, थर्ड यूनिट में आपको वनों की कटाई, मिट्टी का कटाव, मिट्टी के थकावट। देखिए आज के समय में आप लोगों अपने यूज के लिए, अपने फ़ायदे के लिए लोग अंधाधुंध वनों की, पेड़ों की कटाई करा रहे हैं, ठीक है। इससे आप लोगों ने इस बार टेम्परेचर देखा है कितनी गर्मी हो रही है, ठीक है। तो इन सभी इसी वजह से गर्मी हो रही है क्योंकि पेड़ों की अंधाधुंध कटाई हो रही है। आग देखिए ऑक्सीजन मिलेगा नहीं, ठीक है, और जो आपका इन्वायरमेंट है, ठीक है, पर्यावरण है, वो पूरी तरह प्रदूषित रहेगा, ठीक है, और पेड़ पौधे लोग लगाएंगे नहीं और उनकी अंधाधुंध कटाई होगी, तो इसकी वजह से हम जो हमारे वातावरण का या फिर हमारे पर्यावरण का जो टेम्परेचर है वो बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है। तो क्योंकि डायरेक्ट जो रोशनी पड़ती है तो इनसे बहुत सारी चीज़ें पेड़ पौधे कंट्रोल कर लेते हैं, ठीक है। अब पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो डायरेक्ट वो चीज़ हमारे पे पड़ेगी, ठीक है, उसकी फोकस, तो उससे हम लोगों को बहुत सारे नुकसान होंगे, गर्मियों का फील करना पड़ेगा, बहुत सारी बीमारी हो जाएंगी, ठीक है। तो इस तरह की बहुत सारी समस्या हो जाए। और वनों की कटाई के बारे में आपको लिखना है कि वनों की कटाई क्यों हो रही है, इसको रोकने के क्या उपाय हैं, ठीक है, और किस प्रकार दिन प्रतिदिन इसकी कटाई हो रही है, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। मिट्टी का कटाव यानी कि जहाँ पर मिट्टी आप लोग जैसे कहीं कि कहीं पर पानी जा रहा है, ठीक है, धार है, पानी जा रहा है, ठीक है, और जब लगातार धार जाती रहेगी कहीं पर तो वो मिट्टी का कटाव होता रहेगा, ठीक है, तो उसी को मिट्टी कटाव के बारे में लिखना है। और मिट्टी की थकावट, ठीक है, मिट्टी का कटाव और वनों की कटाई, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है।
उसके बाद मरुस्थलीकरण, मरुस्थलीकरण भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से जुड़े क्वेश्चन पूछे गए हैं। वायु प्रदूषण यानी कि जो हवा से होता है, तो बहुत सारे जैसे कि भट्ठे हो गए, जैसे ईंट वाले भट्ठे हो गए, जो बहुत वाहनों से, चाहे वो कार हो चाहे बाइक हो चाहे बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हो, उनसे जो निकला हुआ धुआँ, ठीक है, प्लस बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों से निकला हुआ धुआँ, ठीक है, और बहुत सारे ऐसी फैक्ट्रियाँ हैं जहाँ पर जैसे कि कैप्टन है, तंबाकू है, यानी कि जो आ, लोग आज के जीवन में नशे के रूप में यूज करते हैं, उनमें जब बनते हैं तो उसमें भी बहुत सारे जो धुएँ निकलते हैं, उसकी वजह से हमारा जो पर्यावरण है वो प्रदूषित होता है, ठीक है। ये सब जाके एक तरीके से हमारे वायुमंडल पे इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से वायु प्रदूषण फैलता है और वायु की वजह से बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं, ठीक है। वो वायु प्रदूषण मान लीजिए गाड़ियों से निकला हुआ धुआँ वो पर्यावरण में जाता है और फिर पर्यावरण में पेड़ पौधे नहीं रहेंगे या फिर जब ज़्यादा धुआँ हो जाएगा तो वो आप सांस लेंगे तो सांस के माध्यम से आपके शरीर में जाएगा, तो इससे आपको बीमारियाँ होंगी। तो वायु प्रदूषण प्लस इसी तरह सेम टू सेम जल प्रदूषण भी है। जल को बहुत लोग गंदा कर देते हैं, ठीक है, बहुत लोग इसका मिस यूज करते हैं, तो जल प्रदूषण भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक है। इनसे जुड़े क्वेश्चन आएंगे, नोट कर लीजिए। उसके बाद यूनिट नंबर फोर्थ में आपको गंगा कार्य योजना एक महत्वपूर्ण टॉपिक से यहाँ फिर क्वेश्चन देखने को पड़ेगा। बाघ परियोजना ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टेहरी बांध और नर्मदा घाटी परियोजना, ये यूनिट आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने पिछले वर्षों में देखा कि गंगा कार्य योजना से जुड़ा भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, और टेहरी बांध से जुड़ा भी क्वेश्चन पूछा गया था, नर्मदा घाटी परियोजना से जुड़ा क्वेश्चन पूछा गया था। तो यूनिट आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। इनमें से दो प्रश्न आपको परीक्षा में फंसेंगे फंसेंगे, हो सकता है कि चारों फंसे हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अब यूनिट नंबर फाइव में आ जाएंगे। यूनिट नंबर फाइव में आपको जलवायु परिवर्तन का विज्ञान, यानी कि जलवायु परिवर्तन किसे कहते हैं, ऐसा प्रश्न हो सकता है, या फिर ग्रीन हाउस गैसें और ग्लोबल वार्मिंग के से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो पहला क्वेश्चन तो तय ही है, जलवायु परिवर्तन से जुड़ा क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, जिसमें से जलवायु को समझना, जलवायु के बारे में जानना और ग्रीन हाउस गैसों और ग्लोबल वार्मिंग से जुड़ा भी क्वेश्चन कभी कभार एक आ जाता है, ठीक है। तो ये यूनिट नंबर फाइव आपके लिए इस तरह इंपॉर्टेंट होगा, इस तरह क्वेश्चन इसमें से इंपॉर्टेंट होंगे। अगला यूनिट है सिक्स नंबर, इसमें वैश्विक जलवायु मूल्यांकन, आईपीसीसी के प्रभाव, जलवायु परिवर्तन, जलवायु पर राष्ट्रीय कार्य योजना। तो इसमें से जलवायु परिवर्तन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक साबित हो गया, और दूसरा जलवायु पर राष्ट्रीय कार्य योजना, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गया, और वैश्विक जलवायु मूल्यांकन ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गया। तो छः नंबर यूनिट से ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनको मैंने आपको बताया, इनको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। इन सभी का उत्तर अभी आपको बता देंगे कहाँ पर मिल जाएगा आसानी से, इनसे संबंधित क्वेश्चन आप लोग तैयार कर लीजिएगा। यूनिट नंबर सेवन पे आ जाएंगे, जिसमें आपदाएं, आपदाएं वो होती हैं जो मानवीकृत आपदाएं होती हैं, प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर प्राकृतिक आपदाओं से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से पहला खतरा आ जाएगा, जोखिम, ठीक है, भे, घत, ठीक है, घत्ता, के प्रकार, मतलब कि ये जो आपदाएँ हैं, खतरे हैं, जोखिम हैं और विविधता, इन सभी के प्रकार के बारे में लिखना है। और ये आपदाएँ, आपदा प्रबंधन, आपदाएँ किसे कहते हैं, आपदा प्रबंधन के बारे में लिखिए, आपदा प्रबंधन चक्र के बारे में लिखिए। ऐसे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं इन यूनिट नंबर सेवन से जुड़े ये टॉपिक्स हैं, ठीक है। आपदाओं के प्रकार बताइए, ठीक है, आपदा किसे कहते हैं, आपदा मानवकृत और प्राकृतिक आपदा में डिफरेंस बताइए। तो इस प्रकार की आपदा वही चीज़ें हो गई जो अन मतलब कि एक अनिश्चित समय पे आती हैं और बिना बताए आती हैं, जैसे कि बाढ़ आ गई, आग कहीं पर लगी, ज्वालामुखी, ठीक है, ज्वालामुखी एक का जो एक तरीके से होता निकलने लगता है, ठीक है, और भूकंप आ गया, ठीक है, सब क्या है, आपदाएं हैं, ठीक है। अब आ गए यूनिट नंबर हम आठ में। आठ में आपको देखने को मिल सकता है कि बाढ़ के बारे में बताइए, सूखा क्या है, चक्रवात क्या है, भूकंप क्या है, सुनामी क्या है, भूस्खलन क्या है, और रासायनिक और परमाणु आपदाएं, ठीक है, अगर ये आती हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में लिखना है कि आपदाओं के दौरान क्या करें क्या ना करें। तो बाढ़ आ जाए तो बाढ़ के बारे में पहले लिखना है, तो बाढ़ किन क्षेत्रों में ज़्यादा आती है, बाढ़ आ जाने पर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, सूखा हो जाए तो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, भूकंप आए तो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। ये सब आपदाएं हैं जो अनिश्चित समय पे आती हैं और इसके दौरान जो समाज में, देश में रह रहे लोगों के समस्या आती हैं, तब उनको क्या करना है क्या नहीं करना है, ये आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। और ये टॉपिक्स हैं भूकंप, चक्रवात, सूखा, सुनामी, भूस्खलन, ठीक है। तो यहाँ फिर क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसी तरह पूरा का पूरा यूनिट समाप्त, यानी कि आठवां यूनिट भी समाप्त होता है। ये पूरा का पूरा सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने आपको बता दिए हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लिया और आपको एकदम सरल भाषा में अच्छे तरीके से बता भी दिया ताकि आप आसानी से एग्ज़ाम की तैयारी कर सकें। और ये पूरे के पूरे जो टॉपिक्स हैं ये पूरा पूरा मैंने हिंदी में करके आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया। शायद हो कोई आपको ऐसे ही प्रोवाइड करे जो हिंदी में सिलेबस हो, ठीक है। और इसमें दिए गए जितने भी टॉपिक्स हैं इनसे बन सकते हैं, बनने वाले जितने भी क्वेश्चन हैं इनको आप गूगल पे, इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं। अगर वहाँ पर नहीं करना चाह रहे तो इंटरनेट पे नहीं करना चाह रहे तो बुक खरीद लीजिए, सीरीज खरीद लीजिए, क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिए, जो भी आपकी यूनिवर्सिटी में चलता हो उसको खरीद लीजिए, उसमें इन सभी के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। बाकी हमारी जल्दी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएंगी जिसमें क्वेश्चन भी होगा, उसका उत्तर भी होगा, ठीक है। इसी तरह आपकी एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सभी प्रकार की नोटिस सबसे पहले मिलती रहें। और मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।